ये जो ढेर देख रहे हो ये मेरे कपड़ों का है जो मैंने सिल लिए हैं, जो मैं कपड़ा आपको दिखाया था, उन्हीं से मैंने जो अपने कपड़े बनाए हैं, सूट बनाए हैं और कुछ के कोट सेट बनाए हैं तो वो मैंने सिल लिए हैं और आज मैं आपको सारे ही दिखाऊँगी। और अभी कल है तीज, हरियाली तीज तो उसके लिए मुझे मेहंदी लगानी है तो अभी मेहंदी लगाऊँगी, पहले आपको सूट दिखाऊँगी, उसके बाद बाकी का जो मेहंदी लगाने का काम है वो करूँगी और कल मनाएँगे हरियाली तीज। तो सबसे पहले है ये ब्यूटीफुल सा कोट सेट जो बनाया है मैंने अपनी बेटी के लिए। बहुत ही सुंदर लग रहा था ये पहनने के बाद इसका लुक है ना बहुत ही अच्छा आया है और ये है इसका पजामा। इसमें मैंने है ना दोनों तरफ़ से इलास्टिक ऐड की है आगे और पीछे दोनों साइड से और इसमें लेंथ को बढ़ाने के लिए है ना क्योंकि दोनों का साथ में काटा है और कपड़ा इसमें सवा दो मीटर था तो उसके हिसाब से मैंने इसकी लेंथ को बढ़ाया और देखिए इस ये इसमें कॉलर नेक इसकी शर्ट बनाई है जो ऊपर का टॉप है। शॉर्ट में रखा है इसको क्योंकि उसे शॉर्ट ही पहनना पसंद है, उसने शॉर्ट के लिए ही बोला था। और बाजू इसकी फुल स्लीव्स है, थोड़ा सा लूज़ में रखा है क्योंकि आजकल है ना लूज़ का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड है, नीचे लेस वर्क लगाना चाहती थी लेकिन मुझे ये है ना बिल्कुल सिंपल रखना था तो ऐसे ही इसको मैंने रखा। और देखिए इसकी बाजू है ना इस तरह से डिज़ाइन की है, उसमें लास्टिक लगाई है और पहनने के बाद है ना इसका लुक बहुत ही सुंदर आ रहा है। देखिए डिज़ाइनर बाजू के साथ ये कोट सेट बनकर रेडी हो गया है। और कॉलर से है ना इसकी फिनिशिंग, कॉलर में भी बहुत अच्छी फिनिशिंग आई है। और मैंने इसमें बटन लगाए हैं जो छोटे छोटे बटन होते हैं तो उसको आप इसको है ना खोल के भी पहन सकते हैं, वैसे ये इतना लूज़ है इसको ऐसे भी डाल सकते हैं। तो ये सेट बहुत ही परफेक्ट और सुंदर बनकर रेडी हुआ है। और इसका कलर भी है ना रेयॉन का कपड़ा है, कलर भी इसका काफ़ी सुंदर है। तो ये मैंने अपना बेटी के लिए बनाया है। और दूसरा है ये दूसरा भी कोट सेट ही है जो मैंने अपने लिए बनाया है। कपड़ा है ना जितने भी ये पीस है जितने भी ये कोट सेट बनाया है मैंने जो अपनी बेटी का बनाया था और ये भी कपड़ा दोनों का सेम था, सवा दो से थोड़ा बहुत ज़्यादा हो, सवा दो ही था पूरा, लेकिन बन गया है अच्छा। और देखिए इसमें मैंने सिंपल पजामा रखा है क्योंकि कोट सेट का मतलब होता है कि इसको पहनने के बाद है ना हम कंफर्टेबल फील करें। तो इसका नेक मैंने इस तरह से बनाया है और इसमें मैंने बुकरम का यूज़ नहीं किया है, सिंपल ऐसे ही नेक बनाया है। और इसमें मैंने बनाई है बेल स्लीव्स। कोट सेट का मतलब ये होता है अपने आप को है ना कंफर्टेबल फील फील कराना, तो थोड़ा सा लूज़ ही रखा था इसमें। और मैंने नीचे से है ना इसमें इस तरह के चाक बनाए हैं गोल।
साइड से और लेंथ इसकी है ट्वेंटी सेवन थी, मेरे हिसाब से परफेक्ट थी जितनी मुझे इसमें रखनी थी। और इसमें सिंपल पजामा था और इस तरह का मैंने वी नेक दिया था इसमें। और पहनने के बाद है ना ये भी बहुत सुंदर लगा, बिल्कुल समर कूल का कलर था, बिल्कुल ठंडक देने वाला, आँखों को अच्छा लग रहा था। तो ये भी मेरा कोट सेट ना बहुत ही सुंदर बनकर रेडी हुआ है। तो अपनी सिलाई का यही फ़ायदा होता है कि आप है ना कम कपड़े में भी अच्छे से बना सकते हो। और ये तीसरा है, ये भी कोट सेट ही है। डिज़ाइन मैंने सबका है ना इसमें अलग अलग रखा है, सेम एक भी नया बनाया है। और इसमें भी मैंने इसका राउंड नहीं रखा और नीचे से है ना थोड़ा सा वी शेप दे दिया है। आ, बस इसमें क्या है, इसमें मैंने थोड़ा सा लेस वर्क का काम किया है। नीचे इसमें जो स्लीव्स हैं उसमें भी मैंने वाइट कलर की लेस अटैच की थी, क्योंकि इसमें है ना ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लग रहा था लेस के साथ। और नीचे भी मैंने इसमें डबल लेस का यूज़ किया है, देखिए इस तरह से, क्योंकि इसकी लेंथ है ना थोड़ा सा जैसा कुर्ता होता है ना जिसके ऊपर जो हम कुर्ता पहनते हैं उस टाइप की मुझे इसकी लेंथ रखनी थी। और ये साइड में से कपड़ा निकल रहा था तो इस कपड़े को मैंने जोड़कर और जो इसका जॉइंट था ना, कपड़े में जो जॉइंट लगा था उसको मैंने ढकने के लिए, छिपाने के लिए मैंने इसमें लेस का काम किया है दोनों तरफ से ऊपर नीचे। तो इसकी लेंथ है ना काफ़ी निकल गई है इसकी वजह से। और पजामा बिल्कुल सिंपल रखा है, तो दोनों इसका कलर भी है ना बहुत सुंदर है, येलो कलर में है ये, येलो और वाइट का बड़े बड़े प्रिंट है, अच्छा लग रहा था। तो इस तरह से ये भी है ना कोट सेट मेरा बन गया है, बहुत ही सुंदर लग रहा था ये बनने के बाद। और हमने है ना इनको तीनों को एक ट्राई भी कर लिया है, पहनकर भी देख लिया है। दोनों ही तीनों ही मेरे कोट सेट है ना बहुत ही सुंदर बने थे। और लेस के साथ तो इसका है ना डिज़ाइन बहुत ही उभर कर आ रहा था, बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो इस तरह से थोड़ा सा क्रिएटिविटी करने के बाद है ना आप सिंपल कपड़े से भी बहुत ही अच्छी ड्रेस घर पर ही बना सकते हैं, देखिए। और आगे है ये मेरा कुर्ता सेट, इसका मैं पूरा ही सलवार और सूट दोनों का मैचिंग करके लाई थी। तो इसमें मैंने बनाई है अफ़गानी सलवार और बारीक वाली लेस ऊपर नीचे जो मोरी में है ना बारीक वाली लेस लगाई है। और जो सूट का कपड़ा था वो नीचे मोरी पर लगा दिया, जिससे है ना ये बहुत ही सुंदर लग रहा था। और इसमें है ना कुर्ता और सलवार का थोड़ा सा कलर में डिफरेंस है, लेकिन वो इसी के इसी के जैसा ऐसा ही मिला था हमें। हाँ।
और इसमें जो लेमन ग्रीन कलर के फ्लावर हैं, उसी के से मैच करने के बाद है ना, मैं इसकी लेस लाई थी और सच में बहुत ही प्यारी लग रही थी। और इसमें जो कुर्ते का कपड़ा है, सलवार की मैंने इसमें पट्टी लगाई है और जो कुर्ते का कपड़ा था उसके बटन लगाकर घर पर ही अपने आप से ही मैंने इसमें बटन लगा दिए हैं कपड़े के बनाकर। और देखिए कितना सुंदर डिज़ाइनर कुर्ता बन गया है, बिल्कुल सिंपल कपड़े से है, एक ब्यूटीफुल सा कुर्ता मेरा बनकर रेडी हो गया है। और इसमें मैंने है ना नीचे भी लेस लगाई है, देखिए राउंड है नीचे के पल्ले इसके इस तरह से। और सारे आगे के पोर्शन में मैंने इसमें लेस लगाई है और पीछे बिल्कुल प्लेन रखा है। देखिए इसका कलर और कपड़ा इतना सॉफ्ट था, आप गर्मी में है ना जैसे भी चाहो इसको पहन सकते हैं। देखिए कितना सुंदर बन गया है ये मेरा कुर्ता। और अफ़गानी सलवार के साथ है ना ये बहुत ही अच्छा लग रहा है देखिए। और बाजू मैंने इसकी इस तरह से फुल स्लीव की थी और नीचे इसमें मैंने प्लेट्स डाली थी और उसके साथ जैसे आप सलवार में डालते हैं इस तरह की प्लेट्स डाल के देखिए इस तरह से मैंने इसकी बाजू बनाई थी और नीचे मैंने इसमें बुकरम का यूज़ किया था। तो ये ब्यूटीफुल सा कुर्ता मेरा बनकर रेडी हो गया है। और नेक्स्ट है ये येलो और पिंक कलर का कुर्ता, इसके में है ना सिंपल सलवार है। देखिए मोरी इसकी थोड़ी सी डिज़ाइनर बनाई थी, अच्छी लग रही है मोरी के डिज़ाइन बनाने में। ये सलवार है इसकी बेल्ट वाली जो सलवार होती है, सिंपल सलवार है। और इसमें कुर्ते का जो नेक है मैंने इसमें वी नेक दिया था। इस तरह सलवार का जो कपड़ा होता है उस तरह से उसका बनाकर देखिए कितना सुंदर नेक। और आजकल तो ये नेक है ना बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है। और इसके साथ मैंने लेस वाइट कलर की लेस लगाई है तो बहुत ही सुंदर बनकर ये कुर्ता तैयार हुआ है। देखिए कितना परफेक्ट इसके साथ मैच कर रहा है। और सलवार का कपड़ा इसमें लगाने के बाद तो इसका खूबसूरती और भी निखर कर आ रही है। तो ये इस ये ही थे मेरे कुर्ता सेट जो मैंने रेडी किए हैं। कैसे लगे ज़रूर बताना आप।
तो इस तरह से मैंने अपनी ड्रेस को बना के तैयार किया है और यकीन मानिए बहुत ही कम बजट में इनको बना के मैंने तैयार किया है और बहुत ही कम बजट में और कम कपड़े में अपने मन चाहे जहाँ चाहते हैं मार्केट से जाओ, मार्केट में ढेरों चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन अपने हाथ की क्रिएटिविटी का बात ही कुछ होती है, अपने हाथ से बनाने के। और इसमें है ना ढाई मीटर में मेरा कोट सेट है ना बन के बिल्कुल पक्का रेडी हो गया है और उसमें से थोड़ा बहुत है ना साइड में से कपड़ा बच भी जाता है। तो यही बात होती है अपने हाथ से चीज़ों को बनाने की और यूज़ में लाने की, अपने हाथ से अलग ही सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो ये थी मेरे कुछ दिमाग के आइडियाज़ जो मैंने बनाकर तैयार किए हैं। अपने सूट कैसे लगे बताना ज़रूर।